Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि business studies को हमें किस तरीके से प्रिपेयर करना है अपने एग्जाम्स के लिए, अपने टेस्ट के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे कि थ्योरी सब्जेक्ट कैसे प्रिपेयर करें। सो गाइस इकोनॉमिक्स को प्रिपेयर करने का अलग तरीका होता है, बिजनेस को प्रिपेयर करने का अलग तरीका है। बिजनेस चाहे क्लास है या class twelfth है, दोनों का ही गाइस सेम तरीका रहने वाला है, क्योंकि दोनों का पैटर्न सेम है तैयारी का। दोनों के चैप्टर्स किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे वो भी सेम वे में ही आते हैं, सेम क्वेश्चंस नहीं आते, सेम तरीके से आते हैं, यानी कि केस स्टडी बेस्ड या फिर एम सी क्यू, राइट। तो आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है गाइस, थ्री स्टेप्स में बताऊंगी, लेकिन ध्यान से सुनना है इसको। सबसे पहले गाइस आप कोई भी जो भी आप चैप्टर उठाते हो, लाइक चैप्टर अगर आपने वन फर्स्ट चैप्टर उठाया आपने बी एस टी का, तो जैसे कि आपका eleventh क्लास का इंट्रोडक्शन है, class twelfth का मैनेजमेंट का है, यानी कि बेसिक चैप्टर है, राइट। सबसे पहले आप उसे रीड करो, ठीक है। रीड का मतलब क्या होता है guys, conceptual knowledge. Conceptual knowledge लो, ये टॉपिक आखिर हमसे कह क्या रहा है, ये टॉपिक में हमें क्या सिखाने की कोशिश करी जा रही है, ये टॉपिक क्या बोल रहा है, उससे बात करनी है हमें, बात नहीं करनी मतलब, लेकिन उस वो क्या कहना चाहता है शॉर्ट फॉर्म में समझना है, that is called conceptual knowledge, ठीक है। और उसके बाद आपको आना है लर्निंग पे, लर्न भी करना है। अब गाइज इसका ना कई स्टूडेंट्स बड़ा गलत वो निकाल देते हैं रट्टाफिकेशन, क्योंकि टेंथ तक हमें आदत होती है अगर कोई लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आया टेन मार्क्स का, तो हमने टेन नहीं सिक्स मार्क्स का, तो टेन लाइन्स है, हम टेन लाइन्स लर्न कर लेते हैं। That is called रट्टाफिकेशन, कि आपने उसे याद कर लिया लेकिन समझा नहीं। यहाँ पर समझना है फिर याद करना है, यानी कि understanding, that is called conceptual knowledge होनी है, उसके बाद लर्निंग होनी चाहिए। अगर आप कंसेप्चुअल नॉलेज के बिना लर्निंग कर रहे हो तो वो ज़ीरो है, उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा। जब केस स्टडी आएगी आपका रट्टाफिकेशन कहीं नहीं चलेगा। तो रट्टाफिकेशन को नो कह दो अगर टेंथ तक था भी तो। अब आपको कंसेप्चुअल नॉलेज लेनी है, आपको टॉपिक पढ़ना है, वो हमसे क्या कहना चाह रहा है उसको देखो, उसके बाद उसको याद भी करना है, क्योंकि याद करना ज़रूरी है। क्यों याद करना ज़रूरी है? क्योंकि केस स्टडी में वही याद किया हुआ चीज़ याद आती है कि अगर उन्होंने हमसे पूछे मैनेजमेंट के फीचर्स क्या हैं, तो हमें टिप्स पर होने चाहिए। मैनेजमेंट के टोटल सेवन फीचर्स होते हैं, हमें टिप्स पर होने चाहिए, क्योंकि वो केस स्टडी में ये पूछ लेंगे कौन से फीचर्स की बात करी जा रही है, सो एंड सो कंपनी है, बताओ इस केस स्टडी में कौन से फीचर की बात हो रही है, तो हमें याद होंगे तभी हम आंसर कर पाएंगे, राइट।
अब गाइस ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है class eleventh और twelfth को कि आपको कंसेप्चुअल नॉलेज माइंड में बिठानी है कि वो बुक, वो टॉपिक हमें क्या कह रहा है वो सीखना है, रट्टाफिकेशन नहीं करना। लर्न करो, हेडिंग्स को लर्न करो, ठीक है, हेडिंग्स लर्न करो, ये हेडिंग में क्या है, क्या बात करी जा रही है हमसे। उसके बाद गाइस जो सेकंड स्टेप है वो है, अगर आपने चैप्टर वन स्टार्ट किया उसके बाद आपको चैप्टर वन की केस स्टडीज़ करनी है। आपको ऐसा नहीं करना कि चैप्टर वन कर लिया, टू कर लिया, थ्री कर लिया, उसके बाद आप केस स्टडी कर रहे हो। नो, गलत हो जाएगा, बहुत हौच पौच हो जाएगा, नहीं समझ आएगा। चैप्टर वन करने के बाद चैप्टर वन की केस स्टडीज़ अटेम्प्ट करनी है, देखना है किस तरीके के क्वेश्चन चैप्टर वन के हैं, किस तरीके से पूछे जाते हैं, फीचर्स को किस तरीके से क्वेश्चंस में पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंस को किस तरीके से पूछा जा रहा है। तो हमें केस स्टडीज़ अटेम्प्ट करनी है। केस स्टडी अटेम्प्ट करने के बाद एमसीक्यूज़ पर आना है गाइस, क्योंकि आपका first term full M C Q based है तो आपको एमसीक्यूज़ को तो बिल्कुल भी नेग्लेक्ट नहीं करना, एमसीक्यूज़ करने हैं। अब गाइज यहाँ पर आपको ये एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको इनमें से अगर आप केस स्टडी मिस कर देते हो और एमसीक्यूज़ आ जाते हो तो भी थोड़े इनकम्प्लीट रहेगा, क्योंकि आपने केस स्टडीज़ की प्रिपरेशन नहीं करी होगी, ठीक है। तो आपको केस स्टडीज़ को नेग्लेक्ट नहीं करना कि भाई हमारा तो एमसीक्यू बेस्ड पेपर आने वाला है तो हम केस स्टडीज़ क्यों करें। नहीं गाइस, क्योंकि आपके एमसीक्यूज़ भी केस स्टडी बेस्ड आ सकते हैं। सो आपको केस स्टडीज़ को भी उतनी इंपॉर्टेंस देनी है जितनी एमसीक्यूज़ को देनी है, बट आपको चैप्टर वाइज चलना है। फर्स्ट चैप्टर का अगर आपने रीड एंड राइट लर्निंग सब कुछ कर लिया तो केस स्टडीज़ करो, एमसीक्यूज़ करो, उसके बाद चैप्टर सेकंड पर आओ। अदरवाइज फुल कोर्स अगर जल्दी ख़त्म करने के चक्कर में आप चैप्टर्स पढ़ लोगे लेकिन प्रिपरेशन नहीं करोगे exam की तो नहीं हो पाएगा। तो आपको हर एक चैप्टर को डीपली स्टडी करके, लर्न करके, नॉलेज लेके आगे बढ़ना है, उसकी केस स्टडी, एमसीक्यूज़ करने हैं, चाहे कम कम करो लेकिन करो। फिर चैप्टर सेकंड पर जाओ ताकि आपको आइडिया रहे कि चैप्टर वन में से कैसे क्वेश्चन आते हैं, चैप्टर टू में से कैसे क्वेश्चन आते हैं। अगर आप ऐसा करोगे कि चैप्टर पाँच तक करने के बाद सब कुछ करोगे, हौच पौच हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगी आपकी सारी प्रिपरेशन। तो इस स्टेप्स को फॉलो करो और business studies की तैयारी करो। और अगर फिर भी आपको कोई भी डाउट है business studies में, आप मेरे पास सारी वीडियोस हैं class twelfth की, eleventh की आने वाली हैं। आप मेरे से इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey, पूछ सकते हो। आईडी क्या है? Tabita Massey. Thank you.